अपने फोन में पावर बटन से कॉल को कट करते हैं जो आप सिंपल तरीके से अपने फोन को यूज करना चाहते हैं आपके फोन में पावर बटन कोल एंड तो अपने फोन में यूज कैसी करना है इसकी सेटिंग में आपको वीडियो बताने वाला हूं यगर आपके पास कोई incoming call आ रहा अगर आपको नहीं receive करना है तो आपको अपने फोन को जेब से बाहर नहीं निकालना है सुपल आपको अपने पावर बटन को दबा देना उर आपके अपके कंट हो जाएगी तो पर इसको है काफी अच्छा लगे अपको तो चलिए आपको प्लिलते हैं और आपको बताते आपको निकिक करना है तो पिर एंस आपको setting को click करना है आप जाएसे setting को click करोगे आपको setting में कुछ ऐसा interface मिलेगा तो आपको थोड़े सी school down करके नीचे आना है और यहाँ पर auction मिलता है short cut accessibility का auction तो आपको उस पर click करना है यह वाले auction पर आपको click करना है और इसके बाद आपको थोड़ी सी scroll down को नीचे करके नीचे आना है और यहां पर आपको मिलता है accessibility का auction और इस पर आपको click करना है आप जैसे इस पर click करोगे आपको यहां पर नीचे आना है और यहां पर आपको नीचे भी मिलता है पावर बटन एंड कॉल आप देख रहें यहां पर आपको पावर बटन एंड कॉल का ओप्षिन आ रहा है तो आपको इसको एनेबल करना होगा आपको अपने फोन में इसको एनेबल करना होगा यहां पर आप देख रहें एक बटन आ रहा है इस बटन को आपको इहां पर एने में आपको अपने screen पे touch नहीं करना होगा Simple आपको अपने power button को दबाना है और आपको call जो हो cut हो जाएगी तो प्रेंस इस तरह से आप अपने phone में power button call under setting कर सकते हैं तो अगर आपको अपने phone बटन आप यहां पर पर लिखो अप देख रहें पावर बटन का ओक्षिय and ऊंपडरं को और यहां पर आपको अपने फिन एंड़ा करते हैं और से चैटिंग काफी अच्छा काम करता और अब आपको भी काफी अच्छा लेगा आपको सबसे पहले हम्हारी था कि आपको सबस्फे पहले फिर भी तक स्ट्राइब के साथ तक कि लिए बाइबाइब